पटना के पत्रकार नगर थाने में उस वक्त अफरा तफरी का माहौल हो गया जब एक महिला जहर खाकर थाने पहुंच गई, जहां पुलिस को वो अपनी दर्द भरी दास्ता सुना रही थी कि उसकी हालत बिगड़ने लगी। इस पर पुलिस ने तुरंत महिला को अस्पताल पहुंचाया। महिला का इलाज चल रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि जहर खाकर थाने क्यों गई महिला, पुलिस से शिकायत करनी थी तो जहर क्यों खाया? तो बताते हैं आपको पूरी कहानी। नमस्कार, Aaj Ki Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। ये कहानी पटना के पत्रकार नगर थाना क्षेत्र की है, जहां दहेज के चलते घरेलू हिंसा की शिकार महिला मौत को गले लगाने को मजबूर हो गई, लेकिन मरने से पहले उसने पति और उसके घर वालों को सजा दिलाने का फैसला कर लिया और थाने पहुंच गई। पत्रकार नगर थाना क्षेत्र में रहने वाले बैंक ऑफ इंडिया के पीओ राजेश कुमार की एक साल पहले शादी हुई थी। महिला के मुताबिक कुछ दिनों तक तो दोनों के बीच सब कुछ ठीक ठाक रहा, मगर वक्त के साथ ही वो और उसका परिवार बदल गया। अक्सर पति और उसका परिवार मायके से दहेज लेकर आने का दबाव बनाता था। इतना ही नहीं, कमरे में बंद कर महिला की पिटाई की जाती थी। ये एक दिन की कहानी नहीं है, बल्कि आए दिन महिला पर जुल्म ढाए जाते। पति और ससुरालियों का कहर कम ना होता देख बीते दिन महिला किसी तरह घर से भाग निकली और रास्ते में जहर पी लिया। इससे वो सीधे पत्रकार नगर थाने पहुंची। वहां महिला ने थानेदार को अपनी पूरी दास्तां बताई। उसने जो बताया उसे सुनकर सबके होश उड़ गए। महिला ने कहा, मैं राजेश की चौथी पत्नी हूं। उसकी पहले भी तीन शादियां हो चुकी हैं, मगर उसकी पहले तो तीनों पत्नियां उसे छोड़कर भाग गई। वो मुझे दहेज के लिए बहुत प्रताड़ित करता है, इसी वजह से मजबूर होकर मैंने ये कदम उठाया। महिला की शिकायत पर पुलिस ने केस दर्ज कर व्यक्ति को हिरासत में ले लिया। थाने के प्रभारी राजेश ने बताया कि पुलिस ने दहेज प्रताड़ना के आरोप में महिला के पति को अरेस्ट करके जेल भेज दिया है। साथ ही महिला को उसके मायके पहुंचा दिया गया है। आज जब हम मॉडर्न और डिजिटल हो गए हैं, तब भी समाज में दहेज के लोभी ऐसे मानवता को शर्मसार करते नजर आते हैं। आपको क्या लगता है ऐसे लोगों के लिए क्या सजा होनी चाहिए? अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Ki Khabar.